कहानी सुरू होती है एक कार रेश से और हमेशा की तरह गानियस नाम का रेशर लीड कर रहा होता है और उस रेश को थियो नाम का एक सनेल टीवी पे देख रहा होता है उसका भी हमेशा से सपना था कि वो भी एक दिन एक रेशर बनेगा वो गानियस को ही अपना आइडल मानता उसे जब भी मौका मिलता वो उसका इंटर्व्यू सुनता था गानिय सपने इंटर्व्यू में कहता है कि कोई भी सपना बड़ा नहीं होता और सपना देखने वाला कभी छोटा नहीं होता ये लाइन थियो को हमीशा मोटीवेट करती थी थियो का बड़ा भाई चेट उसके रेशर बनने के सपने को लेकर हमीशा चिंतित रहता था वो उसे समझाने की बहुत कोशिस करता था कि वो एक स्नेल है और वो कभी भी एक रेशर नहीं बन सकता पर उसकी कोई भी बातों का उस पे कोई असर नहीं होता था वहीं के एक गार्डेन में थियो बहुत से सनेल के साथ रहता था उन सब का बस एक ही काम था वहाँ के पौदों से पके हुए टमाटर कोई कट्ठा करो और फिर आराम से खाते रहो पर वहाँ भी थियो उन टमाटर को लुड़का कर उन से रहस करने की कोसिस करता था जिसे देख कर वहाँ के सारे सनेल उसका बहुत मजाक उड़ाते थे चेट उससे कहता है कि वो कब अपने सर से इस रहस का भूत उतारेगा वो ये क्यों नहीं समझता कि वो एक सनेल है और कुदरत ने उन्हें ऐसा नहीं बनाया कि वो एक रेसर बन सके उसे ये बात मान लेनी चाहिए कि वो एक बहुती सुस्त और बेजान जीव है इस बात को वो जितनी जल्दी एकसेप्ट कर लेगा उसके लिए उतना ही अच्छा होगा तभी वहाँ के घर से एक बच्चा अपनी बाइक लेकर बाहर निकलता है उसे अपने पास जो भी कीड़ा दिखाई देता था वो उसे अपने बाइक से कुचल देता था सारे सनेल उसे देखकर अपने सेल में छुप जाते हैं रात में फिरसे थियो गानियस का इंटर्व्यू देख रहा होता है जिसमें वो कह रहा था कि हर रेसर के जीवन में एक वक्त ऐसा आता है जब उसे कुछ सेकंड्स में डिसीजन लेना होता है कि पीछे हटे या आगे बढ़े एक चांस लेकर सब कुछ दाव पे लगा दे या सेफ खेलते हुए हार को गले लगा ले अगले दिन वो सब सनेल फिरसे अपने गार्डन में टमाटर खा रहे होते हैं तभी एक बड़ा सा पका हुआ टमाटर गिरता है पर वो लुड़कता हुआ उनके गार्डन से बाहर गिर जाता है सारे सनेल उसे खाने के लिए उसकी तरफ जाने का सोचते हैं तभी चेट सब को रोप कर कहता है कि आज घास कटने का दिन है और तभी एक आदमी अपने घास काटने की मसीन लेकर वहाँ आता है सारे सनेल वापस चले जाते है तभी त्यो चेट से कहता है कि तुमने इतनी जल्दी हार मान ली वो उस टमाटर की तरफ देखता है और उसे गानी उसकी बात याद आती है कि एक चांस लेकर सब कुछ दाव पे लगा दो या फिर हार को गले लगा लो और वो उस टमाटर की तरफ बढ़ने लगता है चेट उसे वापस आने को कह रहा होता है पर त्यो को अब वो एक रेस जैसा लग रहा था उसे घास काटने वाले से पहले टमाटर तक पहुँचना था वो अपनी पूरी स्पीड के साथ उसकी तरफ बढ़ रहा होता है पर उसकी स्पीड इतनी कम थी कि बहुत जल्द वो घास काटने वाली मसीन उस तक पहुँचने ही वाली थी और वो उसमें कटकर मरने ही वाला होता है तभी चेट पाइप के पानी की फोर्सिंग से उसे मसीन से कटने से बचा लिता है चेट उसके पास आता है और कहता है कि तुम्हें मरने का सौक है क्या तुम्हारा दिमाग कहा है थियो उदास होगर वाहां से चला जाता है और वो रोड के किनारे आ जाता है तभी एक बड़ा सा ट्रक उसके पास से गुजरता है और वो उरता हुओ वहां से दूर एक कार के बोनिट पे गिरता है जो एक रेसिंग कार थी और रेस स्टार्ट हो चुकी थी और थियो उस गाड़ी के बोनिट पे ही होता है पहली बार उसने इतनी तेज रफतार का अनुभो किया था उसे बहुत मज़ा आ रहा होता है तभी एक जटके से वो कार के इंजिन के अंदर चला जाता है उस कार का ड्राइवर अपनी स्पीड बढ़ाने के लिए नैटरस अकसाइड का यूज करता है और वो थ्यो के अंदर भी चला जाता है उसके सेल में बदलाव होने लगते हैं और तभी वो कार से बाहर निकल कर रोट पे गिर जाता है सुबह उसकी आँख खुलती है और वो वहाँ पे अपने आपको अकेला पाता है वो वापस से अपने गार्डेन में आ जाता है तभी वो अपने अंदर कुछ बदलाव महसूस करता है उसके दोनों आख किसी कार के हेड लाइट जैसे चमक रहे होते हैं और उसके सेल के पीछे भी लाइट जलने लगी थी वो इन सब को देखकर बहुत हैरान था बच्चा उससे डर कर घर के अंदर भाग जाता है थियो अपने स्पीड देखकर बहुत घुस्ता वो उस बाइक को ले जाकर उस गार्डेन में ठकरा देता है जहां बहुत से सनेल अपनी मीटिंग कर रहे होते हैं उन सारे सनेल का लीडर कार्ल थियो और उसके भाई चेट पे बहुत गुस्सा करता है और उन दोनों को अपने समाज से बहार निकाल देता है चेट इसके लिए थियो पे बहुत गुस्सा करता है वो कहता है कि वो कब तक उसकी गलतियों के लिए सबसे माफी मांगता रहेगा थियो अपने अंदर होने वाले बदलाव को उसे बताने की कोसिस करता है तभी एक क्रो आकर चेट को अपने पंजो में उठा कर वहां से लेकर चला जाता है थियो अपने पूरिया स्पीड से उसका पीछा करता है वो क्रो चेट को खाने ही वाला होता है कि तभी थियो आकर उसे बचा लेता है चट थियो को अपने पास देखकर बोलता है कि ये उसने कैसे किया तभी टीटू नाम का एक लड़का उन दोनों को पकड़कर अपने साथ लेकर चला जाता है वो उन्हें लेकर एक जगा पहुंचता है जहां बहुत से लोग पैसा लगा कर सिनेल की रेस करवाते थे वहां और भी बहुत सारे सिनेल्स थे उन्ह सब को एक छोटे से रेस ट्रैक पे खड़ा कर दिया जाता है और रेस सुरू हो जाती है थियो चुपचाप खड़ा होता है वहां के बाकी लोग टीटू पे हस रहे होते है कि उसका सिनेल तो चल भी नहीं पा रहा है तभी थियो अपनी फुल स्पीड में आगे बढ़ता है उसके स्पीड से सब कुछ बिखर जाता है वो वहां के आसपास का पूरा एक चक्कर लगा कर वापस आता है सब उसे देखकर हैरान थे चेट उसे साइड में ले जाता है और उसे कहता है कि ये तुम्हारे साथ क्या हो रहा है लगता है तुम्हें कोई खतरनाक विमारी हो गई है पर थियो उसे कहता है कि उसे डरने की कोई ज़रुरत नहीं है वो बिल्कुल सही है टीटू थियो को अपने हाथ में उठा लेता है और उससे कहता है कि उसे नहीं पता कि वो कहां से आया है पर वो बहुत कमाल का है तब ही टीटू का भाई उसे आवाज देता है और कहता है कि दुकान में आकर वो कुछ काम भी कर ले उनका काम टैकोस बेचना है ना कि सनेल्स की रेस करवाना टीटू अपने भाई से कहता है कि अभी तक उसने इस सनेल्स की रेस नहीं देखी है ये बहुत जादा तेज है और अगर वो इसकी रेस करवाते हैं तो वहाँ लोगों की लाइन लग जाएगी और उनके सारे टैकोज भी बिग जाएंगे उसका भाई उसे सपने देखना बंद करके काम करने को कहता है टीटू थियो के लिए एक बेड बनाता है और उसे गुड नाइट बोल कर चला जाता है कुछ दिर बाद उसके पास महा के बाकिश स्नेल्स आते हैं उन सब का हेड विपलैस नाम का एक स्नेल होता है वो सब थियो से पूछते हैं कि वो इतना तेज कैसे हुआ वो उसे अपने गैंग में सामिल होने को कहता है पर थियो से कहता है कि वो लोग बहुत स्लो हैं इसलिए वो उनके गैंग में सामिल नहीं हो सकता विपलैस उसे उनके साथ एक race करने को कहता है थियो इसके लिए मान जाता है विपलैस उसे कहता है कि जो सबसे पहले उस चमकते हुए star तक पहुँचेगा वही इस race का winner होगा race start हो जाती है वो सारे सनेल दिमाग लगा कर वहां लगे तार से स्लाइड होकर जाने लगते हैं। थियो अपनी पूरी स्पीड से उनके पीछे जाता है। और बहुत जल्द उनसे आगे भी निकल जाता है। पर वो वहां के तार के अंत में घूमता ही रह जाता है। और बाके के सनेल उससे पहले स्टार तक पहुँच जाते हैं। विपलैस उससे कहता है कि सिर्फ तेज होने से कुछ नहीं होता। दिमाग भी होना चाहिए। अगले दिन चेट थियो से कहता है कि तुम कब तक इस टीटू नाम की लड़के के साथ रहने वाले हो। ये तुमारा इस्तिमाल अपना धंदा बढ़ाने के लिए कर रहा है तभी टीटू वहाँ आता है और कहता है कि वो थियो को किसी ना किसी तरीके से सब लोग तक पहुँचाएगा और फिर उनके दुकान के पास उसे देखने के लिए बहुत भीड लगेगी। तभी थियो वहाँ इंडी 500 कार रेस का पोश्टर देखता है वो पूरी तेजी से उस पोश्टर के उपर घूमने लगता है और टीटू को बताने की कोसिस करता है कि वो इस रेस में भाग लेना चाता है टीटू को उसकी बात समझ में आ जाती है वो जाकर अपने भाई को इ एक स्नेल उसमें भाग नहीं ले सकता उसे सिर्फ रेजिस्ट्रेशन कराने के 2000 डॉलर चाहिए ये सुनके उसका भाई उससे कहता है कि उसने इतनी मैनत से ये पैसे जमा किये हैं और वो इसे ऐसे ही बरवाद होने नहीं दे सकता है टीटू उसे समझाने की कोसिस करता है कि लाखों लोग उस रेज को देखेंगे और उसके वज़े से उनका दुकान भी फेमस हो जाएगा पर उसका भाई उसकी बात नहीं मानता है टीटू वहां के आसपास के दुकान बालों को पैसे देने के लिए मनाने की कोसिस करता है वो उन्हें एक प्रिजेंटेशन बना कर बताता है कि कैसे उस सनेल के रेज में हिस्सा लेने से उनकी दुकान पर बहुत से लोग आने लगेंगे और उनका ये अस्टारलाइट प्लाजा एक सूपर मार्केट बन जाएगा पर उन सबको टीटू का आइडिया पसंद नहीं आता है चेट भी थियों से कहता है कि चलो अच्छा ही हुआ वो रेस में हिस्सा ने ले पाएगा नहीं तो ऐसा ही बेकार में किसी कार के नीचे आकर मारा जाता तब ही वहाँ विपलैस अपनी गैंग के साथ आता है और उससे कहता है कि वो किसी भी हालत में थियों को उस रेस में सामिल जरूर करवाएंगे और वो सा जैसे वहाँ के दुकानों में भी अच्छे बिक्री होती है। टीटू का भाई उससे बहुत खुश था पर वो अभी रेस के लिए पैसे देने से मना ही करता है। पर वहाँ के बाकी दुकान के लोग उसे पैसे दे देते हैं और कहते हैं कि उन्हें उस पर पूरा भरोसा है। टीटू उन सब को लेकर रेस में हिस्सा लेने के लिए निकल जाता है। वो अपने भाई का रखा हुआ पैसा बेले लेता है और उसे सौरी कह देता है। टीटू रास्ते में थियो का रेसिंग नाम रखने के बारे में सोच रहा होता है। तब ही वो सारे स्नेल उसे टर्बो नाम का आइडिया देते हैं और वो सब थियो का नाम टर्बो रख देते हैं। सब थियो को रेस के लिए तैयार करने लगते हैं। अगली सुबा वो साव जगा पे पहुँच जाते हैं, जहां इंडी 500 चैंपियन सिफ होने वाली थी, तियो वहां रेस्ट्रेक पे तेज तरार दोड़ती गाड़ियों को देखकर बहुत जाला एक्साइटेड हो जाता है, टीटू वहां के रेजिस्ट्रेशन ओफिस जाता है और कहता है कि उसके पास एक ड्राइवर है, जो रेस में हिस्सा लेना चाता है, वहां का इंचार्ज उससे कहता है कि पहले उसे रेसिंग टेस्ट पास करनी होगी, तभी वो रेस में हिस्सा ले सकते हैं, टीटू उसे कुछ घूस देकर काम कराने की कोसिस करता है, पर वहां इस रेस का अगला विनर, सब एक स्नेल को देखकर हशने लगते हैं, टीटू थियो को ट्रैक पे उतार देता है, थियो अपने पूरिया स्पीड के साथ रेसिंग टेस्ट देने लगता है, वहां के सारे लोग उसके स्पीड को देखकर हैरान थे, उस रेस में थियो की स्पीड पर वहां के सारे लोग इसके खिलाप प्रोटेस्ट करने लगते हैं। तभी गानियस भी कहता है कि कोई भी रेसर छोटा या बड़ा नहीं होता। इसलिए उस स्नेल को भी रेस करने का पूरा हक है। इंडी कार के सीयो को भी उनकी बाते माननी पड़ती है। सब लोग बहुत खुस हो जाते हैं पर चेट अभी भी उदास था। रात में थियो उस से बात करता है कि वो उसके रेस में हिस्सा लेने से खुस क्यों नहीं है। चेट उससे कहता है कि उसे उसकी परवा है। वहाँ रेस में बहुत सारी गाडियां होगी, वो उनका मुकाबला नहीं कर पाएगा, पर थियों उसे कहता है कि उसे अपने आप पे भरोसा है, और कास वो भी उस पे थोड़ा भरोसा करता, ये बोलकर वो वहाँ से चला जाता है, और वो गानियस के गाराज में पहुचता है, वहाँ उसकी कार को देखकर उसे उससे प्यार हो जाता है, वो उसके जीते हुए चैंपिन कप को देखने लगता है, तब ही वहाँ गानियस आता है, और उसे कहता है कि कहीं उसकी नजर उसके कप पे तो नहीं है, वो थियो को अपने हाथ में उठा कर कहता है कि कितना छोटा है वो इसलिए सब लोग उसे race करते हुए देखना चाहते है बहुत सारे लोग इस race को देखने के लिए आएंगे पर हमेशा के तरह जीतना तो उसे ही है वो थियो से कहता है कि अभी भी मौका है race से वो बाहर निकल जाए और वो उसे अपने गराज से बाहर कर देता है अगले दिन race सुरू होने वाली थी टिटू थियो को गुड़ लग बोलकर उसके track पे रख देता है और race सुरू हो जाती है और पहला warm up round सुरू हो जाता है थियो देखता है बहुत से लोग उसे देख रहे है वो अपने पूरी speed से आगे बढ़ने लगता है पर वहाँ इतनी सारी गाड़ियों के आसपास होने से वो बहुत घबरा रहा था वो कई बार तो कार के नीचे आते आते बचता है देखते ही देखते तीसमा लैब सुरू हो जाता है थियो अपनी टीम के पास refreshment के लिए आता है वेपलैस और उसकी सारी टीम उसका अच्छे से maintenance करते हैं वेपलैस उससे कहता है कि वो एक कार नहीं है बलकि एक snail है इसलिए वो एक snail की तरह race करे ना कि एक कार की तरह वो फिर से race में सामिल हो जाता है और इस बार वो confident लग रहा था वो अपने आगे की कार्स के नीचे से निकल कर उनसे आगे निकल रहा था ये देखकर सारे लोग उसका होसला बढ़ाने लगते हैं चेट भी उसे देखकर अब खुस हो रहा था बहुत जल्द थियों की तकर गानी इसके कार से होने लगती है दोनों एक दूसरे से आगे निकलने की कोसिस कर रहे होते हैं पर तब ही आगे निकलने के चकर में ट्रैक पर पढ़े टैर के कुछ टुकडो से टकरा कर थियों वहां की रेलिंग से जाकर टकरा जाता है उसे बहुत चोट आती है उसका सेल भी डैमेज हो जाता है टीटू और उसके लोग उसे रेस से बाहर कर देने को कहते हैं क्योंकि अगर एक और चोट लगी तो ये बरदास नहीं कर पाएगा और इसकी जान भी जा सकती है पर थियों को अब वो सारी गानियां एक टमाटर जैसी लगने लगती है और वो अपनी पूरिया स्पीड के साथ रेस में आ जाता है और बहुत जल्द वो गानियस के कार के पास पहुंच जाता है बीच-बीच में उसका पावर खत्म हो जा रहा था पर वो हार नहीं मानता है और वो बहुत जल्द गानियस के कार से भी आगे निकल जाता है फाइनल लैप अब शुरू हो चुकी थी और थियो सबसे आगे चल रहा होता है गानियस उचसे किसी भी हालत में आगे निकलने की कोशिस करता है और इसी चक्कर में वो भी उन टैर के टुकडों की तरब चला जाता है और उसकी कार ओट अफ कंड्रोल हो जाती है पर वो अपने हाथ से थियो का सेल के ऊपर का हिस्सा निकाल देता है सारी कार्स वहाँ गानियस के एक्सिडेंट से ट्रैक पही रुक जाती है थियो भी गायलोकर वहीं गिरा था उसका सेल तूट चुका था वो अब आगे नहीं बढ़ पा रहा था पर वो अपने मंजिल के इतने करीब आकर हार नहीं मानना चाता था वो अपनी धीमिय स्पीड से ही आगे बढ़ने लगता है उसके हार ना मानने वाले होशले को देखकर वहाँ के सारे लोग उसका होशला बढ़ाने लगते हैं गानियस भी अपनी टूटी कार को हाथ से ही खीच कर फिनीसिंग लाइन तक लाने की कोसिस करने लगता है वो किसी भी हालत में थियो को रोकने की कोसिस करता है पर थियो सेल के अंदर घुसकर लुड़कता है और फिनीसिंग लाइन को पार कर जाता है वो ये race जीत चुका था सारे लोग बहुत खुश हो जाते हैं थियो को champion cup दे दी जाती है T2 और वहां के बाकी सभी दुकान की किस्मत अब बदल चुकी थी क्योंकि उनका वो plaja of famous हो चुका था थियो का टूटा हुआ cell भी अब recover हो चुका था और उसका power भी वापस आ चुका था और इसी के साथ ये movie यही खत्म हो जाती है तो वीडियो अगर अच्छी लगे हो तो please do like and share the video and please subscribe to my channel and press that bell icon